Hello everyone, very very good morning. कैसे हो आप सब? हम सब तो बिल्कुल ठीक हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। आप सभी का आपके अपने चैनल S.K Vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को मेरी प्यार भरी राधे राधे। आप सभी के लिए अपने श्यामा श्याम के श्री चरणों में प्रार्थना करती हूँ कि प्रभु आप सभी को अच्छा स्वास्थ्य दे, आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करे और आप सभी के घरों में ढेर सारी खुशियाँ आए। और अभी मैं बना रही हूँ बाजरे की रोटी। गेहूं की भी बनाई है, जैसे विशाल है वो बाजरे की रोटी नहीं खाता, विशाल की दादी है ये भी बाजरे की रोटी नहीं खाती है। तो जैसे गाय की हो गई हैं, फिर इन दोनों की हो गई हैं, कुत्तों के लिए बनानी होती, कुत्ते भी बाजरे की रोटी नहीं खाते हैं, उनको भी गेहूं की रोटी चाहिए होती है। तो फिर मैंने गेहूं की रोटी पहले बना दी है और अब मैं बना रही हूँ बाजरे की रोटी। बाजरे की रोटी मैं, अनुज और अनुज के पापा जी, हम तीनों खाते हैं। मुझे तो बहुत पसंद है बाजरे की रोटी खाना। ये है कि थोड़ी सी धीरे धीरे पकती है बाजरे की रोटी, क्योंकि जब तक ये अच्छे से बिल्कुल करारी लाल नहीं हो जाती ना बाजरे की रोटी, तब तक खाने में अच्छी नहीं लगती, वो कच्ची कच्ची सी रह जाती है। तो थोड़ा सा कभी धीमी आंच करनी पड़ती है, कभी तेज़ करनी पड़ती है। तो बाजरे की रोटी गैस पे इसी तरीके से बनती है। चूल्हे की एक अलग बात होती है, पहले तो जैसे गांव में होते थे तो वही चूल्हे पे बन जाती थी बाजरे की रोटी, लेकिन अब शहर में रहते हैं तो मन तो होता ही है जब सर्दी आती है कि खिचड़ी खाने का, रोटी बाजरे की हो, तो ये बस आदत हो गई है अब तो। जैसे ज़्यादातर धीमी आंच ही रखनी पड़ती है, थोड़ी बहुत देर के लिए तेज़ होती है। ज़्यादा तेज़ आंच पे क्या होता है, बाजरे की रोटी वो एकदम काली काली हो जाती है, वो करारी नहीं बन पाती है। और जैसे हाथ से बनती बाजरे की रोटी, अगर जल्दबाजी में बनाएं तो वो फट जाती है। रोटी को बनाना भी बहुत ही धीमे धीमे तरीके से होता है, तब बाजरे की रोटी सही से बनती, नहीं तो फट जाती है। तो आप सब भी आइए। और मैंने बनाया है साग, जैसे पालक, बथुआ, मेथी, सरसों और जो चना होता है वो डाल के, और फिर मैंने बनाया साग। और साग के साथ बाजरे की रोटी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, साथ में है दही। तो आइए और सुबह का भोजन हमारे साथ कर लीजिए। सर्दी का मौसम है, गर्मा गर्म बाजरे की रोटी साग के साथ खाइए। अभी विशाल के पापा जी खा रहे हैं तो एक एक रोटी गर्मा गर्म बना के और उनको मैं साथ के साथ दे आती हूँ। फिर अनुज खाएगा दो रोटी उसकी बना दूँगी और दो अपनी, तो हो जाएगा। बाकी गेहूं की मैंने पहले बना दी हैं। और आज बहुत सारे कपड़े हैं धोने हैं, बहुत ज़्यादा काम फैला पड़ा है। तो वही क्या होता है ना कि किसी किसी दिन, अब जैसे डेली डेली तो मशीन लगाती नहीं हूँ, चार पाँच दिन में एक दिन लगाती हूँ। ठंड है, रोज़ रोज़ ठंडे पानी में हाथ डालने का बिल्कुल मन नहीं होता है। हाँ जिस दिन धोने लगती हूँ ना, उस दिन सारे बेडशीट वगैरह जो भी होती हैं, सब एक साथ इकट्ठा कर लेती हूँ और फिर अपना निपटा देती हूँ। दो घंटे लगे, तीन लगे या चार लगे, जितना भी टाइम लगे, बस उस दिन मैं निपटा देती हूँ। फिर चार पाँच दिन के लिए छुट्टी हो जाती है। तो वही बाजरे की रोटी बना के, खा पी के और फिर मशीन लगाऊँगी। जैसे सुबह सुबह ना काफ़ी ठंड होती है, सुबह सुबह मशीन लगाने की बिल्कुल इच्छा नहीं होती। गर्मियों में तो क्या होता है कि जैसे उठो और सबसे पहले मशीन चालू कर दो, बीच बीच में कपड़े धुलते रहते हैं, लेकिन ठंड में ऐसा नहीं होता है। ठंड में तो वही बार बार ठंडे पानी में हाथ डालना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। बस ये होता है कि चलो एक बार बैठो तो अपना सारे काम को निपटा दो। और अब ये टाइम हो गया है लगभग ग्यारह बजे का, जब मैंने मशीन लगाई है। तो अभी जब मैं कपड़े निपटाऊँगी तब तक तो पता नहीं कितना टाइम होगा। कुछ हाथ से भी धोने के हैं, जैसे अभी मैं इजी घोल लेती हूँ। जितने भी स्वेटर वगैरह होते हैं ये मैं हाथ से ही धोती हूँ, क्योंकि स्वेटर अगर हम मशीन में डाल देते हैं ना धुलने के लिए, तो मशीन इनका जो रोआ होता है ना उसे ख़राब कर देती है। सुखाने के लिए भी थोड़ा सा ये होता है कि कोई कपड़ा वगैरह मैं बिछा लेती हूँ इसमें, ताकि जब हम इसको ड्राई करें तो इसका रोआ वगैरह ना झड़े। क्या होता है, स्वेटर हाथ के जो बुने होते हैं काफ़ी मेहनत से बनते हैं, तो ऐसे में वो फिर वो जल्दी ख़राब हो जाते हैं अगर उसको मशीन में धोएँ और डायरेक्ट ऐसे ही सूखने के लिए डाल दें। बाकी मैंने इसकी वीडियो एक बार डाली थी कि ऊनी कपड़े कैसे धोएँ कैसे सुखाएँ, वो मैंने डाली हुई, प्रॉपर वीडियो डाली, काफ़ी टाइम पहले डाली थी। तो अभी जी में मैंने स्वेटर वगैरह डाल दी हैं और फिर सोचा कि भैया पानी में तो जुराबें गिल्ली हो ही जाएंगी, थोड़ी थोड़ी सी मैली हो रही थी तो इनको भी धो लेती हूँ, क्योंकि आज जब मशीन लगाई है ना तो आज कुछ भी नहीं छोड़ूंगी, जितने भी कपड़े लग रहे हैं, जुराबे हैं, टोपी हैं, चाहे किसी का कुछ भी है, सब धो के सुखा दूँगी। तो ये स्वेटर वगैरह इधर मशीन में धुलते रहेंगे और इधर जो हाथ के हैं वो साथ के साथ मैं हाथ से धो लूँगी। फिर इनको निपटा के और ऊपर लेके जाऊँगी छत पे। यहाँ बालकनी में तो आप देख सकते हो अभी ये टाइम लगभग सवा ग्यारह या साढ़े ग्यारह बजे होंगे, क्योंकि एक बार के कपड़े मशीन से मैंने मैंने निकाल दिए हैं। ग्यारह बजे मशीन लगाई थी मैंने और अब साढ़े ग्यारह बजे नहीं है, उससे पहले का ही टाइम है। और आप देख सकते हो बालकनी में कहीं पर भी धूप नहीं है, ऊपर छत पे है, हवा भी बहुत तेज़ चल रही है आज, ये नहीं है कि भाई हवा नहीं है, काफ़ी तेज़ धूप भी है और हवा भी चल रही है। तो एक बार में ही इनको धो के ड्राई करके और ये जो मेरा कपड़े रखने का जो टोकरा है ना, इसमें भर के ले जाऊंगी और छत पे सूखने के लिए डाल दूंगी, तो छत पे जल्दी सूख जाएंगे। यहाँ तो अब डालने का कोई फ़ायदा नहीं है। गर्मियों में एक ये रहता है कि जैसे ये रस्सी मैंने लगा रखी है ना, इस पर मैं कपड़े डाल देती हूँ, चाहे मैं दिन में किसी भी टाइम धो के डालूँ तो वो सूख जाते हैं, क्योंकि गर्मी होती है ना, लेकिन अब ठंड है, ठंड में नीचे सूखते ही नहीं है। तो मैंने वहाँ एक भी कपड़ा नहीं डाला सूखने के लिए, सारे मैं ऊपर ले आई हूँ। और ऊपर ये देखिए मेरी जेठानी के कपड़े भी सूख रहे हैं। यहाँ हमने काफ़ी बड़ी बड़ी रस्सियाँ लगा दी हैं, उनके भी और मेरे भी, हमारे सबके कपड़े यहाँ पर आ जाते हैं। दो तो ये ऐसे हैं बड़ी बड़ी, दो दूसरी साइड पे हैं, तो चार रस्सियाँ लगा रखी हैं। तो जितने मर्जी कपड़े हों सब उनके भी और मेरे भी सारे आराम से सूख जाते हैं। और हवा तो आप सब देख ही रहे हो, बहुत ज़ोरों की चल रही है। मुझे चिमटियाँ भी साथ के साथ लगानी पड़ रही हैं, क्योंकि छत पे ना भाई काफ़ी धूल मिट्टी है, कोई भी कपड़ा अगर नीचे गिर गया ना तो वो गंदा हो जाएगा। तो इसी वजह से मैं चिमटी वगैरह इन पे साथ के साथ ही लगाती जाऊँगी। कुछ बेडशीट वगैरह हैं, बच्चों की जैकेट वगैरह, काफ़ी सारे आज कपड़े हो गए थे। तो धूप अच्छी खासी निकल आई है, इतनी तेज़ हवा है और तेज़ धूप है, दो ढाई घंटे में सूख के तैयार हो जाएंगे, वरना सर्दी में सबसे बड़ा झंझट होता है कपड़े सुखाने का। और ये अभी सारे कपड़े सुखा के और फिर मैं जाऊंगी अपने लाला को सुलाऊंगी। और ये जो अभी टाइम है ना, ये सवा दो बजे का टाइम है जब मैं कपड़े सुखा रही हूँ। सवा दो बज गए हैं। ग्यारह बजे मशीन लगाई थी, कुछ हाथ से धुले हैं, कुछ मशीन में धुले हैं। हाथ से तो जो स्वेटर हैं, बच्चों की जैकेट वगैरह हैं, ये मैंने हाथ से धोए हैं, बाकी तो सारे मशीन में ही धुल गए हैं। जूते वगैरह भी आज मैंने बच्चों के धोए हैं। तो मतलब अभी सवा दो बज गए जब मैं छत पे आई। तो अभी कपड़े वगैरह सुखाऊंगी ना तब तक बज जाएंगे ढाई, फिर जाके नीचे और लाला को भोग लगाऊंगी। दो दिन में तो जैसे दो ढाई बजे सुलाती हूँ ना अपने ठाकुर जी को, तो इस टाइम तो मैं फ्रूट का भोग लगा देती हूँ, कोई भी फ्रूट घर में रखा होता है। और फिर जब मैं चार सवा चार बजे लाला को जगाती हूँ, उस वक्त फिर मैं लाला को दूध का भोग लगाती हूँ, क्योंकि सुबह का खाना भी मतलब थोड़ा लेट ही हो जाता है, साढ़े दस पौने ग्यारह बजे भोग लगता है। तो फिर इतनी जल्दी दूध पीने की बच्चे की इच्छा नहीं होती है ना कि इतनी जल्दी वो दूध पिए, तो फिर चार सवा चार बजे जब लाला को जगाती हूँ ना तब मैं दूध का भोग लगा देती हूँ। बाकी सबका अपना अपना भाव होता है भाई, कोई किसी तरीके से, सबका होता है कि मैं अपने बच्चों को किस तरीके से रखूँ। वही होता है श्यामा शाम की जब हम सेवा लेते हैं तो ये अपने भाव के अनुसार ही होता है। ये नहीं होता है कि दूसरा कोई कैसे कर रहा है तो हम वैसे ही करें, ऐसे नहीं होता है। हमारे बच्चे हैं, हम ये थोड़ी ना देखेंगे कि दूसरा क्या कर रहा है हम अपने बच्चों के लिए ठीक वैसा ही करें, नहीं, हम अपने हिसाब से ही करते हैं। तो लो भाई, कपड़े जो है बस थोड़े से बचे हैं, लगभग मेरे सूख गए हैं। थोड़ी जगह भी देखनी होती है, जैसे इधर उधर थे ना मेरे जेठानी कपड़े, तो मैंने थोड़ा उनके एक साइड में कर दी थी ताकि दूसरी साइड हमारे सूखते रहें। तो इधर इधर हमारे आ गए हैं, उधर इस साइड पे इनके हैं। तो वही कपड़े सूखने के डाल दिए हैं, रस्सी वगैरह लगा दी है। और अब जाऊंगी नीचे, बस ये दो तीन वाइट वाले कपड़े बचे हुए हैं, इनको भी डाल देती हूँ।
आज मैंने कई दिनों के बाद वीडियो बनाई है, क्योंकि क्या होता है ना, आजकल दिन भी छोटे हैं, काम भी ज़्यादा होता है, टाइम मिल नहीं पाता है। कई बार तो ऐसा होता है वीडियो क्लिप निकाल लेती हूँ और वीडियो क्लिप में निकालने के बाद वॉइस ओवर नहीं कर पाती हूँ, टाइम नहीं मिल पाता है। कई बार बहुत सारी बहनों के मैसेज आ जाते हैं व्हाट्सएप पे कि क्या बात, तबीयत ठीक है कि नहीं है, वीडियो नहीं आ रही है। तबीयत तो ठीक है, इन दिनों में भगवान की बड़ी कृपा है। गर्मियों में तो तबीयत बिगड़ जाती है, बट इन दिनों में तो बुखार वगैरह की कोई शिकायत नहीं होती, वो गर्मियों में ज़्यादा दिक्कत होती है। हाँ, बची थोड़ी बहुत कमर दर्द की, वो तो वही चलता रहता है, उसको ज़्यादा मैं महसूस नहीं करती हूँ। तो भैया आज की इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड कर देती हूँ। वीडियो अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए ना। और आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, प्यार भरी राधे राधे। आप सब खुश रहिए और अपना अपना ध्यान रखिए। कमेंट्स बॉक्स में राधे राधे लिखकर मेरे श्यामा श्याम के श्री चरणों में अपनी हाजिरी ज़रूर भर लीजिए। तो आप सब खुश रहिए और अपना अपना ध्यान रखिए।